नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज का जो हमारा विषय है वो है study in Schengen countries, उससे रिलेटेड रहेगा। सितंबर जो मेजर इनटेक है 2023, बहुत सारे जो कंट्रीज़ ने ओपन कर दिया है। मैंने फिर बताया है कि डिपेंड है कि आप कौन सी कंट्री में पढ़ने के लिए जा रहे हैं। एडमिशन का ही प्रोसेस ये लेकर चलिए फोर टू सिक्स मंथ का है कुछ सेलेक्टिव कंट्रीज़ के अंदर, क्योंकि जिनके अभी पोर्टल ओपन हो चुके हैं अक्टूबर के सेकंड वीक में, अक्टूबर के थर्ड में, अक्टूबर के लास्ट वीक में। जैसे मैं स्वीडन की बात करूं या नॉर्वे की बात करूं, इवन मैं इटली की बात करूं, इटली ने भी कुछ कंट्रीज़ ने, कुछ यूनिवर्सिटीज़ ने अपने पोर्टल ओपन किए हैं। तो अभी उनके पोर्टल ओपन हो चुके हैं जिन्होंने अगस्त या सितंबर 2023 में पढ़ने के लिए जाना है। अभी इनकी नोटिफिकेशंस आएगी एडमिशन्स की, वो कब आती है? मार्च अप्रैल में। तो आप ये लेकर चलिए कि इसके एडमिशन प्रोसेस में ही फोर टू सिक्स मंथ का प्रोसेस है। उसके बाद एक से दो महीने आपके रेजिडेंसी कार्ड आने में लगते हैं या वीज़ा आने में लगते हैं। तो अगर आपने अच्छी कंट्रीज़ में पढ़ने के लिए जाना है जहाँ का एजुकेशन स्टैंडर्ड अच्छा है, इकोनॉमिकल स्टडीज़ हैं, तो आपको इमीडिएटली अपने कंसल्टेंट को संपर्क करना पड़ेगा जिनको इन कंट्रीज़ के बारे में अच्छा नॉलेज है। सितंबर जो मेजर इनटेक रहता है इसमें सब यूनिवर्सिटीज़ ओपन होती हैं और नंबर ऑफ़ सीट्स रहती हैं, इवन स्कॉलरशिप के ऑप्शंस रहते हैं, इवन कुछ और भी कई टाइप के एडवांटेजेस वहाँ की यूनिवर्सिटीज़ इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करती हैं। जो वीज़ा सक्सेस रेट है सितंबर का वो कंपेरेटिवली अनदर इनटेक से कंपेरेटिवली काफ़ी अच्छा रहता है। तो आपकी प्रोफाइल चेक करने के बाद हम सजेस्ट कर सकते हैं कि आपके कोर सब्जेक्ट्स में परसेंटेज कितने हैं, या आपके एग्रीगेटेड परसेंटेज कितने हैं, आपका स्टडी गैप कितना है, क्या आपने प्रीवियसली वो स्टडी कंप्लीट की है जो आपने प्रोस्पेक्टिव स्टडीज़ के लिए अप्लाई किया है, जहाँ आपका प्रीवियस एक्सपीरियंस उस प्रोस्पेक्टिव स्टडीज़ के साथ मैच कर रहा है जिसमें आपने अपना अप्लाई किया है। ये सारे प्रिकॉशंस वो ही बता सकता है जिनको इन कंट्रीज़ के बारे में अच्छा एक्सपीरियंस है। अभी हमने वेटनरी के ऊपर काफ़ी रिसर्च की है। अगर आपने BSc in veterinary in abroad से करनी है, उसकी मेरी तीन चार वीडियोस ऑलरेडी हमारे चैनल के ऊपर हैं। जैसे एमबीबीएस के लिए बच्चे अब्रोड में जाते हैं, हम उनको Schengen countries के ऑप्शंस प्रोवाइड कर रहे हैं। इवन वेटनरी के लिए मेरे पास बहुत ही अच्छे एंड लुक्रेटिव ऑप्शंस हैं। इवन आप वहाँ से अपनी वेटनरी करने के बाद Schengen countries, इवन यूके हुआ, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड हुआ, कनाडा हुआ, ऐसी कंट्रीज़ में जाके as a veterinary doctor practice कर सकते हैं। इवन हमारे पास ऐसी वहाँ कंट्रीज़ हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनकी फ़ीस सिर्फ 2500 यूएस डॉलर से स्टार्ट हो जाती हैं। इवन आपने किसी भी स्टडी में फॉरेन कंट्रीज़ में जाना है, अगर आपकी पास स्टडी जो आपकी प्रीवियस स्टडी है प्रोस्पेक्टिव स्टडीज़ के साथ नहीं मिलती है तो आप उसमें एडमिशन किस वे से ले सकते हैं वो आपको वही टेक्निकल पर्सन बता सकता है जिनको इन कंट्रीज़ के बारे में अच्छा एक्सपीरियंस है। Crown Immigration के पास नंबर ऑफ़ ऑप्शंस हैं। अभी जैन में मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज़ और मैक्सिमम कंट्रीज़ ओपन हो जाएंगी। अभी मैंने स्विट्ज़रलैंड की बात करूं, बेल्जियम की बात करूं, फ्रांस की पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ की बात करूं तो उनके पोर्टल कुछ के ओपन भी हो चुके हैं। फिर डिपेंड उसी का है कि आपने कौन सी कंट्री में आपका मेन मोटो क्या है, इवन कौन सी country maximum post study permit provide करती हैं, कौन सी कंट्रीज़ के अंदर इजीली जॉब्स की अवेलेबिलिटी है, कौन सी कंट्री में आप इजीली अपनी स्पाउस को, डिपेंडेंट बच्चों को या अपने पेरेंट्स को बुलाना चाहते हैं किस वे से बुला सकते हैं, ये वही बता सकता है जिनको ऐसा एक्सपीरियंस है। शेनगन से ऑलरेडी दो बार, तीन बार या चार बार एज स्टूडेंट रिफ्यूज्ड हैं, फिर भी Schengen Countries में जाना चाहते हैं, कौन सी Schengen Countries एक दूसरे के साथ डाटा शेयर करती हैं और after refusal of study visa या टूरिस्ट वीज़ा या work permit of Schengen countries, अभी मैंने स्टूडेंट वीज़ा अप्लाई करना है तो कौन सी कंट्री के अंदर अप्लाई करूं, ये वही बता सकता है जो इन कंट्रीज़ के साथ लंबे समय के से डील करता आ रहा है। इवन अपनी प्रेजेंस शेनगन में होने के कारण, Crown Immigration की पुर्तगाल में ऑफिस होने के कारण Crown Immigration को बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस है फॉरेन स्टडीज़ से रिलेटेड। आपने अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स में जाना है, मास्टर में जाना है, किसी भी स्ट्रीम में जाना है, आप हमें संपर्क करें, मैं आपको आपके बजट के अकॉर्डिंग, आपकी प्रोफाइल के अकॉर्डिंग सुजेस्ट कर सकता हूँ। कौन सी शेनगन की कंट्रीज़ हैं यहाँ पर आप विदाउट आईएलटीएस भी अप्लाई कर सकते हैं, कौन सी Schengen की कंट्रीज़ हैं जो कि प्रमोटेड कंट्रीज़ हैं, यहाँ पर सिर्फ एडमिशन ही बट रहे हैं जिसमें सिर्फ कंसल्टेंटों को बेनिफिट है, वो भी Crown Immigration बता सकती है। पोलैंड का वीज़ा फैक्ट क्या है स्टूडेंट का, या माल्टा का वीज़ा फैक्ट क्या है, या मैं ग्रीस का वीज़ा फैक्ट क्या है, या लथुनिया का वीज़ा फैक्ट क्या है, लथुनिया में, स्लोवाकिया में, स्लोवेनिया में वीज़ा अप्लाई करने से पहले क्या क्या हर्डल्स आती हैं, चेक रिपब्लिक में वीज़ा अप्लाई करना है तो क्या हर्डल्स आती हैं, अगर डेनमार्क और फिनलैंड में आपका एडमिशन आ चुका है, जब आपने अपनी रेजिडेंसी अप्लाई करनी है तो फंड्स को किस वे से एलेबोरेट करना है, स्पाउस के साथ अपना वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं, न्यूली मैरिड है तो फिर क्या प्रिकॉशंस लेने हैं, स्पाउस के फंड्स को किस वे से एलेबोरेट करना है। आप एक रेगुलेटेड प्रोफेशनल हैं, मींस डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, तो आपका फॉरेन कंट्री से एडमिशन्स नहीं आ पा रहा है तो आपको किस वे से वहाँ से कंडीशनल रजिस्ट्रेशन करवाकर आपका लैंग्वेज प्रोग्राम में हम उन कंट्रीज़ में किस वे से भेज सकते हैं, ये वही बता सकता है जिनको इन कंट्रीज़ के साथ बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस है।
कौन सी कंट्रीज़ के अंदर आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम्स देना पड़ेगा, वो उस एंट्रेंस एग्ज़ाम्स को देने से पहले क्या प्रिकॉशंस लेने चा लेने चाहिए, ये वही बता सकता है जिनको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस हो इन कंट्रीज़ के साथ। अगर आपने सितंबर 2023 में Schengen Countries में जाना है तो आपको आज से ही अपनी प्रिपरेशंस करनी पड़ेगी, क्योंकि जिसके अंदर हमें आपके ट्रांसक्रिप्ट्स भी में भी यूनिवर्सिटी से लेने पड़ सकते हैं, आपके रिकमेंडेशन लेटर्स हैं, आपका मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शंस का लेटर हो सकता है। तो उन लेटरों को किस वे से आपने एलेबोरेट करवाना है, उसके अंदर क्या लिखना है, आपका मोटिवेशंस लेटर कितना इम्पोर्टेंट है, कौन सी कंट्री के अंदर आपका एक्सपीरियंस बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वही बता सकता है जिनको इन कंट्रीज़ के बारे में अच्छा तजर्बा है। Crown Immigration के चैनल के ऊपर इस टाइप की बहुत सारी नंबर ऑफ वीडियोस हैं। हमारा एक प्लेलिस्ट बनी हुई है हमारे चैनल के ऊपर, study in Schengen countries या यूरोपियन कंट्रीज़। उस प्लेलिस्ट के अंदर जितनी भी वीडियोस हैं वो related in study in Europe या Schengen Countries हैं, वहाँ जाकर आप हमारी इससे रिलेटेड सारी की सारी वीडियोस भी देख सकते हैं। Crown Immigration इस टाइप की इंफॉर्मेटिव वीडियो डेली एक या दो अपने Social Media पर डालता रहता है, और आप चाहते हैं जब भी हम इस टाइप की इंफॉर्मेटिव वीडियोस अपने Social Media पर डालें उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक आए, तो आपको हमारे जितने भी Social Media इनको इमीडिएटली फॉलो करना पड़ेगा। लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.